रिवाडी के धारवड थाना छेत्र के बीए सेकेंड एर में पढ़ने वाली छात्रा के साथ लव जयाद धोका करने का बेहत संगीन मामला सामने आया ये पूरा शड्यंत्र किसी और ने नहीं बलकी छात्रा के साथ ही कोलिज में पढ़ने वाले मोसम खान ने प्रेम बनकर रचा पीडी छात्रा तीन साल बाद किसी तरह चुंगल से छुट कर रिवाडी पहुची और आप भी ती परिजनों को बताई धारविड़ा थाना पुलिस ने धारा 323, 342, 366, 372, 496, 506 की तहत मुकदमा दर्जकर आरोपी की तलाश शुरू कर दी पुलिस को दी गई शिकायत में बताया गया कि धारविड़ा थाना छेतर निवासी, सेकंड एर की छात्रा को उसी के कोरिज में पढ़ने वाले मोसम खान ने अपने आपको प्रेम बताते हुए महेंगे गिफ्ट वेर नोकरी दिलाने का जासा देकर अपने प्रेम के जाल में फसाया जिसके बाद गाउं उटान निवासी मोसम खान उर्फ प्रेम ने छात्रा का अपरण कर हरिद्वार ले जाकर हिंदुरी तिरिवाज के साथ शादी की आरोपी तीन दिन बाद ही यूती को अपने गाउं उटान ले गया यहां पर पहले पिश्टल की नोग पर धर्म परिवर्तन करवाया गया इसके बाद निकाह किया गया इतना ही नहीं आरोपी के भाई ने भी यूती के साथ दुशकर्म किया और तीन साल तक घर में बंदक बना कर रखा तीन साल बाद किसी तरह से यूती आरोपियों के चुंगल से बच कर निकल भागी और आप भी ती परिजनों को बताई अब पूरे मामले में धारवड़ा थाना पुलीस ने मुकदमा दर्ज कर लिया जब इस समंद में परिजनों से बात की गई तो उन्होंने कैमरे पर आने से मना कर दिया लेकिन इतना जरूर कहा कि उनकी जान पर खत्रा है ऐसे में वे धारवड़ा छोड़ कर जैपुर जा रहे हैं वहीं पुलीस का कहना है कि गहनता से जाच की जा रही है जल्दी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा पुरा मामला है और क्या मुकत्मा दर्ज हुआ है इस समंद में पुलीस स्टेशन वीमेन रिवाडी ने एक F.I.R. No. 77 दर्ज की है अंडर सेक्शन 323, 34, 342, 366, 372, 496, 506 IPC मुकदमे की गहनता से जाच कर रही है जो भी आगामी कर रही है